आ, दोस्तों ये देखिए, ठीक है, गूगल प्ले स्टोर की तरफ से आ, ये गूगल प्ले प्रोटेक्शन है दोस्तों, uninstall harmful app your device at risk की, ठीक है, रिस्क हो सकता है आपका डिवाइस के लिए, ये हार्मफुल एप्लीकेशन है, इसको आप uninstall कर दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं, ये देखिए, आप इसको uninstall करने के लिए बोला जा रहा है। ये देखिए your device at risk की, ये कुछ एप्लीकेशन, ठीक है, वायरस हो सकता है, ये रिस्क है दोस्तों, आपको uninstall करने के लिए बोल रहा है, ठीक है। ये देखिए दोस्तों, ठीक है, ये जो sketchware pro में जब भी हम कोई एप्लीकेशन को बिल्ड करते हैं दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है, यहाँ पर दिखाता हूँ, एक मिनट दोस्तों समय दीजिएगा। दोस्तों आज का ये वीडियो जो है ना बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आ, खास करके दोस्तों जो नया डेवलपर्स है ना उनके लिए, क्योंकि उन्हें पता नहीं है इसके बारे में तो डर जाते हैं, ठीक है, उन्हें डर लगता है ये क्या हो गया, मोबाइल रेड कलर का स्क्रीन आ गया, रेड कलर का शो कर रहा है, नोटिफिकेशन शो कर रहा है, अलर्ट का नोटिफिकेशन शो कर रहा है, डिवाइस रिस्क में है, uninstall कीजिए, वायरस है, मोबाइल हैक हो गया, इस तरह का जो नोटिफिकेशन आता है ना, इससे डर जाते हैं क्योंकि उन्हें पता नहीं है इस चीज़ के बारे में आखिर ये क्या है, ये नोटिफिकेशन क्यों आ रहा है। दोस्तों बहुत तरह तरह का प्लेटफॉर्म है जिस जहाँ से आप जो है ना एप्लीकेशन को बिल्ड कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है, बना सकते हैं, जैसे कि Android studio, sketchware, A I D, ठीक है, ए डी, उसके बाद APK बिल्डर, तरह तरह का, बहुत तरह तरह का है दोस्तों, ठीक है। तो कहीं से भी आप एप्लीकेशन को बिल्ड करते हैं, ठीक है, मतलब आप प्रोजेक्ट बनाते हैं, बना के दोस्तों जब भी आप उसको इंस्टॉल करते हैं ना, ये पहले दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ, पहले आप देख लीजिए, उसके बारे में हम बात करेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये मैंने sketchware pro में मैंने एक एप्लीकेशन को बिल्ड किया, इसको मैं इंस्टॉल कर रहा हूँ दोस्तों। यहाँ पर एक नोटिफिकेशन आता है, तो फिलहाल यहाँ पर ये नोटिफिकेशन नहीं आया दोस्तों, ठीक है, मेरा ये ऐप पहले से ही इंस्टॉल है। तो यहाँ पर दोस्तों एक नोटिफिकेशन, आपको एक नोटिफिकेशन आएगा, नोटिफिकेशन, ठीक है, वो गूगल प्ले स्टोर की तरफ से एक नोटिफिकेशन आता है, वहाँ पर बोला जाएगा, मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों, एक मिनट, यहाँ पर मैंने सर्च करके रखा था दोस्तों, कुछ आपको जो है ना कुछ इस प्रकार का नोटिफिकेशन आता है दोस्तों, अलग-अलग डिवाइस में अलग-अलग तरीके से नोटिफिकेशन आता है, आप देख सकते हैं, कुछ इस तरह का आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन यहाँ पर ऊपर में आया है। <clears throat> उसके बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार का नोटिफिकेशन आता है, आप देख देख लीजिएगा दोस्तों। तरह तरह का डिवाइस में ना दोस्तों अलग अलग तरह तरह का नोटिफिकेशन दोस्तों आता है। अलर्ट का इस तरह का देखिए, आप देखिए डेंजर लिखा हुआ है, डेंजरस, रिस्क, हार्मफुल, मतलब कुछ अजीब सा लिखा रहेगा, आप देख सकते हैं। ब्लॉक कर दीजिए, uninstall कर दीजिए। तो तरह तरह का डिवाइस में दोस्तों अलग अलग तरीके का जो है ना दोस्तों इस तरह का नोटिफिकेशन आता है, इस तरह का नोटिफिकेशन आता है दोस्तों, आप देखिएगा इंस्टॉल करने दौरान। फिलहाल इसमें तो अभी नहीं आया है, एक एक बार आता है और कभी-कभी समय में नहीं आता है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर आप जो है ना उसको यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर जब भी आप इंस्टॉल करने जाएंगे तो आपको नोटिफिकेशन शो करेगा, तो आप इंस्टॉल कर सकते हैं, इंस्टॉल नहीं भी कर सकते हैं। ये जो नोटिफिकेशन है दोस्तों ये किसके लिए आता है दोस्तों, ये गूगल प्ले स्टोर की तरफ से आता है, एक प्रोटेक्शन, एक सिक्योरिटी है दोस्तों। और दोस्तों आपको लग रहा होगा, एक मिनट, आपको लग रहा हो, होगा दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन है ये अभी क्यों आ रहा है, अभी सबसे ज़्यादा ये नोटिफिकेशन आ रहा है दोस्तों। ये जो नोटिफिकेशन है ना ये अभी का, अभी का टाइम में सबसे ज़्यादा आ रहा है, ये पहले नहीं आता था, ऐसा नहीं है दोस्तों, ठीक है। दोस्तों जब से एंड्रॉयड इस दुनिया में आया है ना, जब से एंड्रॉयड इस दुनिया में आया है ना, बना है जब से, ये तभी से ही है। जब से गूगल प्ले स्टोर है ना ये तभी से ही है दोस्तों। जब भी आप कोई आ, बिल्ड किया हुआ एप्लीकेशन को मोबाइल में इंस्टॉल करते हैं तो ये नोटिफिकेशन शो करता है। लेकिन एक बात, पहले ये शो नहीं होता था, ये एक दो बार <clears throat> शो होता था, एक दो बार पहले ये जो नोटिफिकेशन है ना दोस्तों ये एक दो बार शो होता था। लेकिन अभी क्या हो रहा है, अभी ये लगातार जब भी आप कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल करने जाएंगे तो यहाँ पर आपको ये नोटिफिकेशन शो करने लगेगा। अभी दोस्तों एंड्रॉयड जो है दोस्तों टाइम के साथ धीरे-धीरे अपडेट हो रहा है। ये जो नोटिफिकेशन है ये बस आपको अलर्ट करने के लिए है, आपको बता रहा है जो ये ऐप आपके लिए रिस्क हो सकता है दोस्तों, ठीक है। दोस्तों जो नोटिफिकेशन आता है ना उसका साइट में आप कहीं पर भी देखेंगे आप उसको इंस्टॉल कर सकते हैं, ऐसा नहीं है आप उस एप्लीकेशन को, एप्लीकेशन को आप अपना डिवाइस में इंस्टॉल नहीं कर सकते, ठीक है। अगर ब-, जो नोटिफिकेशन जब भी आप, अ, एंड्रॉयड स्टूडियो में हो या sketchware में हो या कई और प्लेटफॉर्म से क्यों ना हो, बिल्ड किया हुआ एप्लीकेशन को जब भी आप इंस्टॉल करने जाएंगे तो सबसे पहले नोटिफिकेशन अगर आता है तो वहाँ पर बगल में कहीं पर भी आप देखेंगे वहाँ पर लिखा रहेगा आप इसको इंस्टॉल भी कर सकते हैं, तो उसका ऊपर क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। आपको ये बताया जाएगा ये एप्लीकेशन आपके लिए अच्छा नहीं है, हार्मफुल है, अनसेफ है, आप इसको uninstall कर दीजिए, ठीक है, ऐसा करके लिखा रहेगा। लेकिन बगल में कहीं पर भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा इंस्टॉल करने के लिए, तो आप इंस्टॉल भी कर सकते हैं दोस्तों। अलग-अलग डिवाइस का हिसाब से अलग-अलग नोटिफिकेशन आता है ना, इसीलिए मैं, मैं, मैं आपको बता रहा हूँ। तो आप उस ऐप को इंस्टॉल कीजिएगा, इस्तेमाल कीजिएगा, चेक कीजिएगा। दोस्तों ये नोटिफिकेशन सिर्फ आपको बताने के लिए आ, आ रहा है दोस्तों। मेरा हाथ दर्द होने लगा है, ठीक है। मतलब गूगल प्ले स्टोर ना जो एंड्रॉयड है आपका मोबाइल आपको ये बता रहा है जो ये वाला एप्लीकेशन आपके लिए रिस्क हो सकता है, हार्मफुल है, आप इसको चेक कीजिए। चेक करने के बाद आप इसको uninstall कर सकते हैं। अगर आपके लिए सेफ है तो आप इसको रख सकते हैं। और ये क्यों बनाया गया है दोस्तों, गूगल प्ले प्रोटेक्शन ये क्यों बनाया गया है? क्योंकि बहुत सारे जो यूजर्स है वो गूगल से, अननोन साइट से, अननोन जगह से दोस्तों क्या करते हैं, जो एप्लीकेशंस है उन्हें डाउनलोड कर लेते हैं अननोन सोर्स से, गूगल से कहीं पर भी मोड APK वगैरह जो है डाउनलोड करते हैं। वो मोड APK के अंदर दोस्तों मालवेयर हो सकते हैं, वायरसेस हो सकते हैं, बहुत तरह तरह का प्रॉब्लम, कुछ हैकिंग ट्रिक हो सकते हैं दोस्तों। तो इस तरह का एप्लीकेशन को अगर आप अपना डिवाइस में इंस्टॉल करते हैं तो गूगल प्ले प्रोटेक्शन जो है इसको स्कैन करता है, चेक करता है और आपको नोटिफिकेशन में शो करके बताता है दोस्तों ये एप्लीकेशन आपके लिए रिस्क हो सकता है, हार्मफुल हो सकता है, आप इसको uninstall कीजिए या चेक कीजिएगा। ठीक है, तो इस चीज़ के लिए बनाया गया है दोस्तों गूगल प्ले प्रोटेक्शन। ये बहुत ही अच्छा एक नोटिफिकेशन है, आपको बताता है दोस्तों। लेकिन लेकिन जो एप्लीकेशन हम बिल्ड करते हैं ना दोस्तों, वो खुला हुआ रहता है, वो एप्लीकेशन नहीं होता है। वो एक टेस्ट करने के लिए एक ऐप होता है जो sketchware pro में या एंड्रॉयड स्टूडियो में जो हम एप्लीकेशन बिल्ड करते हैं टेस्ट करने के लिए, वो बस एक टेस्ट एप्लीकेशन होता है, वो कंप्लीट एप्लीकेशन नहीं होता है। कंप्लीट एप्लीकेशन तभी होता है जब भी आप उसको साइन अप करते हैं, उसका सर्टिफिकेट जनरेट करते हैं, उसका की जनरेट करते हैं, उसको कंप्लीट एप्लीकेशन बनाते हैं, तभी जाके वो एक कंप्लीट APK बनता है। ठीक है, लेकिन जब भी आप उसको टेस्ट कर रहे हैं ना देखने के लिए, वो तब APK नहीं है, वो APK खुला हुआ रहता है। तो इस बात का ध्यान दीजिएगा। ठीक है, अगर आपका प्रोजेक्ट फाइल आप देख रहे हैं, आपका प्रोजेक्ट फाइल आपने बनाया है और वो एप्लीकेशन, जो एप्लीकेशन आपने प्ले ये एंड्रॉयड स्टूडियो में या sketchware में बनाया है, वो अगर सेफ है, ठीक है, उसके अंदर कुछ भी क्रैक वगैरह नहीं है, आप टेस्ट करने के लिए, चेक करने के लिए एप्लीकेशन को बनाया है, तो वो एप्लीकेशन को आप आराम से इंस्टॉल कीजिए, उसमें आपका डिवाइस के लिए कोई भी खतरा नहीं है दोस्तों आपको, क्योंकि वो एप्लीकेशन आपने बनाया है, उसके अंदर थोड़ी कुछ मालवेयर है, कुछ हैकिंग ट्रिक है, कुछ वायरस है। आप समझ रहे हैं ना दोस्तों, जो एप्लीकेशन आपने खुद बनाया है sketchware में या एंड्रॉयड स्टूडियो में, तो उस एप्लीकेशन के अंदर ये सब कुछ भी नहीं है, क्योंकि उसे आपने बनाया है और आप उस एप्लीकेशन को बस अपना डिवाइस में चेक कर रहे हैं। तो ठीक है, तो उसमें कुछ भी नहीं है, तो आप बिल्कुल बिना डरे उस ऐप को इंस्टॉल कीजिए और चेक कीजिए। ठीक है, ये नोटिफिकेशन जो आ रहा है दोस्तों, आप इसको हाइड कर दीजिए, उसको आप कट कर दीजिए। एक नोटिफिकेशन आता है, आप इसको सेंड कर सकते हैं, डोंट सेंड, मतलब जब भी आप एप्लीकेशन को, एक मिनट दोस्तों मेरा हाथ जो है ना हिल रहा है, हाँ ठीक है दोस्तों, एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद आ, क्या होता है, आपको और एक नोटिफिकेशन शो होता है आ, सेंड करने का, एक मैसेज सेंड करने का। तो वहाँ पर आप सेंड कर सकते हैं, अनसेंड मतलब नो भी कर सकते हैं, येस भी कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप बिना डरे कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों। sketchware pro में जो भी एप्लीकेशन आप बनाते हैं, जो भी प्रोजेक्ट फाइल आप इंस्टॉल कर रहे हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ये जो हार्मफुल या फिर रिस्क uninstall कर दीजिए, इस तरह का जो नोटिफिकेशन आ रहा है, ये बस आपको बता रहा है जो ये एप्लीकेशन खतरा है आपके लिए, आप चेक कीजिए, ठीक है। तो जो एप्लीकेशन, जो प्रोजेक्ट फाइल आपने बनाया है चेक करने के लिए, उसके अंदर तो ना ही कोई मालवेयर है, ना ही कोई हैकिंग ट्रिक है, ना ही वायरस है, तो कुछ भी नहीं है। तो आप बिना डरे, ठीक है, एकदम अच्छे तरीके से आप अपना प्रोजेक्ट फाइल को चेक कर सकते हैं। जो नोटिफिकेशन आ रहा है आने दे, उसको आप बाईपास कर दीजिए। और हाँ दोस्तों, अगर आप गूगल से या कोई अननोन सोर्स साइट से अगर आप कोई मोड APK या कोई आप अननोन APK download करते हैं, तो आप उस APK को ध्यान से चेक कीजिएगा, देखिएगा उसके अंदर ना ही कोई मालवेयर है वो हो सकता है, उसके अंदर कोई वायरसेस हो सकता है, या फिर उसके अंदर कोई क्रैक हैकिंग ट्रिक हो सकता है, जिससे आपका डिवाइस को रिस्क हो सकता है, आपका डिवाइस में डाटा वगैरह लीक हो सकता है। ये बहुत लंबी कहानी है दोस्तों। मैं उम्मीद करता हूँ आपको शायद मेरा ये बातें समझ में आ गया होगा। अगर आप एक डेवलपर हैं, एंड्रॉयड एप्लीकेशन बनाते हैं, कहीं से भी हो, आप टेस्ट करने के लिए आपका डिवाइस में अगर आप अपना APK को इंस्टॉल करते हैं, टेस्ट करते हैं, उसमें जो भी नोटिफिकेशन वगैरह आ रहा है आप उसको इग्नोर कीजिए, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। आप उसको हाइड कर दीजिए या फिर आप उसको हटा दीजिए, रिमूव कर दीजिए और एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिए, चेक कीजिए, इसमें आपका डिवाइस को कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि वो एप्लीकेशन आपने बनाया है, वो प्रोजेक्ट फाइल आपने देख करके ही इंस्टॉल कर रहे हैं, तो उसके अंदर कोई भी, क्योंकि वो खुला हुआ प्रोजेक्ट रहता है दोस्तों, बिल्कुल ओपन सोर्स प्रोजेक्ट रहता है, इसीलिए बिल्कुल डरने का नहीं है दोस्तों। क्योंकि आप लोगों ने कमेंट किया था इसीलिए ये वीडियो में बनाया, क्योंकि बहुत सारे नया डेवलपर्स को पता नहीं है, बहुत सारे नया डेवलपर्स को इसके बारे में पता नहीं है दोस्तों। और अभी के टाइम पे ये नोटिफिकेशन बहुत ज़्यादा आ रहा है, क्योंकि समय के साथ साथ दोस्तों एंड्रॉयड जो है अपडेट होता जा रहा है। दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट बात जो है ना, मैं आपको बताना भूल गया है दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ। अभी आप जो एंड्रॉयड स्टूडियो में या sketchware pro में जो एप्लीकेशन आप बनाते हैं, बिल्ड करते हैं, टेस्ट करने के लिए इंस्टॉल करते हैं, इसी में ही सिर्फ वो जो हार्मफुल रिस्क, ठीक है, इस तरह का नोटिफिकेशन आता है।
जब भी आप अपना एप्लीकेशन को सक्सेसफुली सर्टिफिकेट जनरेट करके इसका साइन अप की जनरेट करके आप इसको कंप्लीट एप्लीकेशन बना लेंगे, तभी आपका इस ऐप में इस तरह का नोटिफिकेशन नहीं आएगा। शायद आ सकता है एक बार, लेकिन फिर भी नहीं आएगा, एकदम हंड्रेड परसेंट गारंटी दे सकता हूँ मैं, नहीं आएगा अगर आपका एप्लीकेशन अच्छा है तो। ऐसा नहीं है आप कुछ भी एप्लीकेशन बना लेते हैं, उसके अंदर मालवेयर डाल देते हैं, कोई हैकिंग ट्रिक डाल देते हैं, ठीक है, यूजर्स का डिवाइस को रिस्क होने वाला कुछ एक्टिविटीज़ डाल देते हैं, उसका वो बात अलग है, ठीक है। लेकिन जब भी आप अपना एप्लीकेशन को कंप्लीट तरीके से बिल्ड करते हैं, सर्टिफिकेट वगैरह डाल बनाने के बाद, साइन अप करने के बाद इस तरह का नोटिफिकेशन नहीं आएगा। उसके बाद आप अच्छे तरीके से प्ले स्टोर में आपका एप्लीकेशन को आप पब्लिश कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप कुछ उल्टा सीधा एप्लीकेशन बनाते हैं तो वो प्ले स्टोर में अलाउ नहीं करेगा और आपको नोटिफिकेशन आ सकता है इस तरह का हार्मफुल, डेंजरस, इस तरह का। बाकी आपको शायद समझ में आ गया होगा दोस्तों मैं क्या बोल रहा हूँ। अगर कुछ समझ में नहीं आया है तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगा दोस्तों। वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye bye.